नंबर चार, बवासीर में फ़ायदेमंद। तेज़ मसालेदार भोजन करने से कब्ज और बवासीर होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके लिए आप इसके पत्ते। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने चांगेरी नाम शायद ना सुना हो, लेकिन चांगेरी के पौधे जो है वो आपने ज़रूर देखे होंगे। चांगेरी एक ऐसी jadibuti है जिसे देखते तो हम सब हैं, लेकिन उसके गुणों के बारे में हमें नहीं पता होता, जिसके कारण हम उसका फ़ायदा नहीं उठा पाते। इस jadibuti को तीन पत्तियाँ, खट्टी मीठी घास या khatti buti के नाम से भी जाना जाता है। आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इसे इंग्लिश में ऑक्सलिस के नाम से जाना जाता है। चांगेरी का उपयोग बड़ी बड़ी बीमारी को दूर करने के लिए किया जाता है। ये दो तरह की होती है, एक छोटी चांगेरी और एक दूसरी आती है बड़ी चांगेरी। ज़्यादातर छोटी चांगेरी का उपयोग ही रोगों को दूर करने में किया जाता है। आज के video me hum changeri की पहचान, उपयोग व उसके फायदे के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसकी पहचान हम कैसे कर सकते हैं। ये अक्सर नमी वाली जगह पे आपको देखने को मिल सकती है। जैसे कि मेरे यहाँ पे क्या है, जहाँ पे खेत के किनारे होते हैं, जहाँ पे थोड़ी सी छाया रहती हो, वहाँ पे ये ग्रो करती है, नमी इसको मिलती रहे वहाँ पे। या आप इसको नर्सरी में जाकर देख सकते हैं, नर्सरी में जो प्लांट रखे होते हैं उनके पॉली बैग में ये ग्रो कर जाती है। चांगेरी जो है वो अमलीय होती है, यानी कि अगर आप उसको खाते हैं तो आपको थोड़ा सा उसमें खटास लगता है और थोड़ी कड़वी और कसेली भी होती है। इसकी तासीर जो है वो गर्म होती है। ये कफ, वात और सूजन दूर करने में फ़ायदेमंद होती है। शराब के नशे को छुड़ाने में भी काफ़ी मददगार होती है। चांगेरी में विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसकी पत्ती जो है वो तीन पत्ती यानी कि छोटी छोटी तीन पत्तियों के ग्रुप से बनी होती है। पत्ती कुछ हार्ट शेप की आपको दिखाई देगी, यानी कि एक स्टॉक पर इसके तीन हार्ट शेप लगे होंगे। चांगेरी के और भी बहुत से फायदे हैं, जैसे कि लीवर को सेहतमंद करती है, दर्द ठीक करती है, भूख जो है वो बढ़ाती है। इसके सही उपयोग किए जाए तो ये हमें जो है तीस से भी ज़्यादा बीमारियों से बचाती है, जिनमें से कुछ रोगों के बारे में मैं आपको बताऊं कि उनमें आप इसको कैसे उपयोग कर सकते हैं। नंबर एक, पेट दर्द में फ़ायदेमंद। दोस्तों, फास्ट फूड का ज़माना है तो पेट की समस्या जो है वो आम देखने को मिलती है। आजकल का खान पान ऐसा हो गया है कि पाचन क्रिया जो है वो भी घुटने टेक देती है। जैसे कि आजकल जो है मैदा से बने खाने, तला हुआ, ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें, ये सब खाई जाती है, जिससे कि पेट जो है वो ख़राब हो जाता है, पाचन शक्ति जो है वो ख़राब हो जाती है। इस तरह का खाना खाने से पेट दर्द भी शुरू हो जाता है। चांगेरी के उपयोग से पेट संबंधी समस्याओं से हम निजात पा सकते हैं। इसके लिए आपको 20 से 30 मिलीग्राम चांगेरी के पत्ते से काढ़ा बनाएं और उसमें जो है आप 40 से 50 मिलीग्राम भुनी हुई हींग जो होती है वो मिलाकर सुबह शाम लें। इससे पेट दर्द में जल्दी आराम मिलता है। नंबर दो, दस्त में फ़ायदेमंद। उल्टा सीधा खाने से अगर दस्त लग जाते हैं और रुकने का नाम नहीं लेते तो ऐसे में चांगेरी का उपयोग बहुत फ़ायदेमंद रहता है। इसके लिए आप दो से पाँच मिलीग्राम चांगेरी का रस दिन में दो बार पीने से दस्त में आराम मिलता है। चांगेरी के चार पांच पत्तों को उबाल कर दूध के साथ अगर लेते हैं तो उससे पुराने दस्त में भी आराम मिलता है। नंबर तीन, बदहजमी में फ़ायदेमंद। अगर भारी भोजन या खान पान की गड़बड़ी से बदहजमी हो जाती है, ऐसा लगता है जैसे पेट भरा भरा हो और आगे भूख भी नहीं लगती है, तो चांगेरी के आठ से दस पत्तों की चटनी बना लें और उसका सेवन करें। इससे आपकी जो पाचन शक्ति है वो मजबूत होती है और बदहजमी की समस्या है वो दूर हो जाती है। नंबर चार, बवासीर में फ़ायदेमंद। तेज़ मसालेदार भोजन करने से कब्ज़ और बवासीर होने का खतरा बढ़ जाता है। चांगेरी जो है वो पाचन तंत्र को मजबूत करती है। इसके लिए आप इसके पत्तों का सेवन कर सकते हैं और इसके पंचांग को घी में सेक कर उसका साग बना ले और उसे जो है दही के साथ खाएं। इससे पाइल्स में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर पाँच, मूत्राशय सूजन में फ़ायदेमंद। चांगेरी के ताज़ा पत्तों को पीसकर उसका रस निकाल लें, उसमें शक्कर मिलाकर उसका शरबत बनाएं और उसे पिएं। इससे मूत्राशय की सूजन और बुखार में जल्दी आराम मिलता है। नंबर छः, शीत पित्त में फ़ायदेमंद। देखिए, पित्त जो है वो दो तरह के होते हैं। एक पित्त होता है जो गर्मी के कारण होता है और एक होता है जो ठंडे पित्त होते हैं। गर्मी की वजह से जो पित्त होते हैं उसमें चांगेरी का उपयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि वो पित्त को और बढ़ावा देती है। लेकिन अगर आपको शीत पित्त हो जाते हैं तो उसमें ये बहुत उपयोगी है। शीत पित्त को चांगेरी के उपयोग से ठीक कर सकते हैं। शीत पित्त जब शरीर पर होता है तो उसमें लाल लाल दाने से निकल आते हैं। ऐसे में चांगेरी के पत्तों का रस लेकर उसमें काली मिर्च का चूर्ण और घी मिलाकर उन दानों पर लगाने से जल्दी आराम मिल जाता है। नंबर सात, मसूड़ों के रोगों में फायदेमंद। चांगेरी में कसाय रस होता है जो मसूड़ों की समस्या में आराम देता है। इसके पत्तों के रस को मुंह में लेकर गरारे करने से मसूड़ों का दर्द और सूजन जो है वो ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आपने अगर कभी चांगेरी का उपयोग किया है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपने इसका उपयोग कैसे किया था और आपको इसका क्या लाभ हुआ, ताकि जो कमेंट रीड करते हैं उन दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके। चांगेरी से संबंधित अगर आपके पास कोई जानकारी है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। जैसे कि मैंने बताया, इसकी तासीर जो है वो गर्म होती है, तो पित्त दोष वाले जो हैं, जिनको पित्त दोष रहता है, उनको इसका उपयोग नहीं करना चाहिए।
इस तरह की jadibuti वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही है कि हम सबको जो है हमारे आसपास की जो वनस्पति है, जो jadibuti है, उनके बारे में नॉलेज होनी ज़रूरी है। लेकिन किसी भी jadibuti का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, उसके बाद इसका उपयोग करें। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।